तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से मोशन ला सकते हैं अपने टेक्स्ट में। मतलब आप कई लोग पूछते हैं कि टेक्स्ट को किस तरह से मूव करता दिखा है, मतलब जैसे हिलता डुलता टेक्स्ट रहता है उस तरह से हम कैसे उसको सेट करें। तो यहाँ पे मैंने एक प्रीवियसली रिकॉर्डेड वीडियो यहाँ पे अपना डाल रखा है, इसमें साउंड पे मत जाइएगा, इसमें साउंड नहीं है। तो मैं आपको बस टेक्स्ट दिखाने के लिए ये वीडियो लगा रहा हूँ। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ इफेक्ट सेक्शन में आ जाएंगे। इफेक्ट सेक्शन में आने के बाद यहाँ टाइटल्स दिख रहा होगा, टाइटल्स के बाद यहाँ टेक्स्ट प्लस, टेक्स्ट और टेक्स्ट प्लस दिख रहा होगा। तो मैं टेक्स्ट और टेक्स्ट प्लस कुछ भी ले सकते हैं, मतलब ये कस्टम टेक्स्ट होता है, कस्टम टाइटल होता है। तो इसको मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूँगा और ये मैं davinci में कर रहा हूँ, तो davinci के लिए ही ट्यूटोरियल है। तो पहली यहाँ पे बात आ जाती है कि यहाँ हम टेक्स्ट लिखते हैं। इस साइड जो पैनल हमारा इंस्पेक्टर अगर आपका ओपन नहीं है तो यहाँ से आप क्लिक करोगे तो इंस्पेक्टर ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे टेक्स्ट पे आपको जो भी इफेक्ट्स वगैरह डालना है वो यहीं डालना होगा। तो सारा काम वहीं पे होगा। तो अगर सबसे पहले आपको टेक्स्ट सही से लगाना है तो आप किस तरह का थीम चाहते हो अपने टेक्स्ट पे, वो पहले सारा एडिटिंग कर लो टेक्स्ट का और उसके बाद फिर इफेक्ट लगाओ। तो जैसे मैं यहाँ पे टेक्स्ट में कुछ लिखने का बाद में करूँगा, लेकिन अभी आप कौन सा फॉन्ट रखना चाहते हो आप, तो वो यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। मैं जैसे कोमिका एक्सिस ले रहा हूँ, तो अगर ये टेक्स्ट आपको नहीं है आपके पास तो अलग से डाउनलोड करना पड़ेगा। आप जाके डाफॉन्ट पे जाके और उसके बाद यहाँ कोमिक्सा, कोमिका एक्सिस टाइप करो, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ कलर है, साइज है, साइज वगैरह अगर आप बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से मैं थोड़ा बड़ा कर दूँगा और इसके बाद सेटिंग में जाके इसको थोड़ा सा एडजस्ट करके नीचे ले आऊँगा। तो ये इतना काम इसमें हो गया, मैंने रिसाइज कर दिया है टेक्स्ट को। और इसके बाद हम सीधे चले जाएंगे। यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे बहुत सारे व्यूज़ हैं यहाँ पे, तो आप ट्रांसफॉर्म है, लेआउट है, तो उस समय बाकी वीडियो में बात करेंगे अगर उसका काम आएगा तो। अभी हमें जाना है सेटिंग टैब पे। सेटिंग में ये पहला वाइट सॉलिड फिल है। तो आप जितने भी वीडियोज़ देखते होंगे जिस पे टेक्स्ट रहता हो तो उसमें आप मैक्सिमम पे देखते होंगे कि वहाँ पे आपको ग्रेडियंट फिल मिलता होगा। तो यहाँ पे आप जैसे यहाँ पे फर्स्ट शेडिंग में फर्स्ट एलिमेंट पे जाओगे, यहाँ पे जैसे देखो ये दूसरे पे चले गए फर्स्ट पे, यहाँ पे वाइट सॉलिड फिल है, ठीक है। वाइट सॉलिड फिल पे जैसे आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे इमेज और ग्रेडियंट है। यहाँ इमेज करके आप इमेज यहाँ पे कस्ट अगर कोई इमेज सेट करना चाहते हो टाइटल पे वो भी कर सकते हो। यहाँ मैं ग्रेडियंट पे जाऊँगा, जैसे ही ग्रेडियंट पे जाऊँगा यहाँ हमें कलर चूज करना है, कौन सा फर्स्ट कलर कौन सा रहेगा, सेकंड कलर कौन सा रहेगा, ठीक है। मैं फर्स्ट कलर पे अभी हाईलाइटेड है तो इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ ग्रीन, ठीक है। फिर सेकंड पे यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे ले लेता हूँ येलो, ठीक है। ये इस तरह का कुछ इफेक्ट आ गया।
ये आप देख रहे होंगे काफ़ी शानदार लग रहा है अभी। सेकंड में जाएंगे, सेकंड नंबर पे यहाँ रेड आउटलाइन है, इसको इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद इसका कलर आप जो भी करना चाहो वो आप कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे ब्लैक रखना चाहता हूँ, ओके ब्लैक हो गया। इसका थिकनेस अगर हमें बढ़ाना है तो थिकनेस आप बढ़ा सकते हो रेड आउटलाइन का। कहाँ गया? ये थिकनेस है, यहाँ थिकनेस आप थोड़ा सा बढ़ा दो, ठीक है। और कंपोजिट, इसका कंपोजिट मतलब ब्लेंडिंग मोड कंपोजिट से करके सॉलिड कर देना। फर्स्ट वाले का भी है तो इसका कंपोजिट है तो इसको भी सॉलिड कर दो, तो कलर इधर उधर मिक्स नहीं होगा, ठीक है। तो ये दो हो गए। अब अगर बाकी आप शैडो डालना चाहो, ब्लैक शैडो इनेबल कर दो, फिर इसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे शैडो का कलर कौन सा होगा, ब्लैक है या जो भी आप रखना चाहो वो कर सकते हो। मैं अभी नॉर्मल ब्लैक रहने दूंगा। ये टेक्स्ट ऐड हो गया। अब हमें इस पर इफेक्ट डालना है। इस पर इफेक्ट डालने के लिए हम यहाँ इफेक्ट सेक्शन में आ जाएंगे, ओपन इफेक्ट्स में, ठीक है। और जो हमारा सेकिंग इफेक्ट होता है वो मैं कैमरा सेक ऐड करूँगा इसमें। यहाँ कैमरा सेक टैप करेंगे, ये फ्री है। तो अब मैं प्ले करके देखता हूँ, ये देखो इस तरह से सेक होने लगा। यहाँ पे इफेक्ट सेक्शन में ओपन इफेक्ट्स आने के बाद यहाँ पे आपको कैमरा सेक देखने को मिल जाता है। इससे टर्न ऑफ और ऑन कर सकते हो। ऑन करने के बाद काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शंस आपको देखेंगे और इसी से आपको कस्टमाइज़ करना है अपने सेक को। जैसे ये सेक हो रहा है तो किस रेंज तक होगा, जैसे मैं देखो अभी स्पीड इसको प्ले करके दिखाता हूँ, इतना स्पीड है, ठीक है। लेकिन मैं इसको स्पीड कर देता हूँ, ज़्यादा बढ़ा देता हूँ, उसके बाद मैं प्ले करूँगा तो देखो देखो स्पीड बढ़ गया। फिर ये स्केल है, मोशन स्केल, मोशन स्केल मैं अगर ज़्यादा करूँगा तो मतलब ज़्यादा दूर तक ये ज़्यादा दूर तक सेक करेगा। जैसे मैं अभी प्ले कर रहा हूँ, देख रहे हो बढ़ गया ना रेंज। तो जैसे मैं एक बार फिर से दिखा रहा हूँ, ज़्यादा दूर तक और बहुत स्पीड हो रहा है। अलग अलग स्टाइल का अगर आप सेक डालना चाहते हो वो डाल सकते हो। मैं यहाँ पे नॉर्मल साइन रहने दूँगा, साइन रहने दूँगा। अब कैसे ऐड करना है वो मैं बता दिया। और मैं इसको इतना ज़्यादा ठीक नहीं लगता है, मोशन स्केल भी थोड़ा कम रखूँगा और स्पीड भी आराम से एकदम स्लो रखूँगा। तो ये आपको प्ले करके दिखाता हूँ। स्पीड थोड़ा बढ़ा देता हूँ, तो मैं स्पीड थोड़ा बढ़ा देता हूँ, स्केल थोड़ा कम कर दूंगा, तो अपने हिसाब से मैं कस्टमाइज़ कर दूंगा। देखो इस तरह से जैसे आपको रखना है तो इस तरह से कर सकते हो। आप देख, अब ये हो गया, मान लो मुझे ये ठीक लग रहा है, इस तरह का मोशन ठीक लग रहा है, ठीक है। और मैं चाह रहा हूँ कि ये टेक्स्ट यहाँ से मतलब पहले ज़ीरो हो और उसके बाद फिर पॉपअप टाइप का होता है ना, वो पॉपअप हूँ, तो इससे मैं वीडियो में चला जाऊँगा टेक्स्ट टाइटल में, या टाइटल को सेलेक्ट करते हुए इसके बाद सेटिंग में, सेटिंग में यहाँ पे एक की फ्रेम लगाऊंगा जीरो पे, जीरो पे, और इसके बाद इसको जीरो कर दूंगा, ठीक है। अब बस थोड़ा सा प्ले करूँगा एक सेकंड के लिए, मान लो इस तरह से, जैसे ये बाहर आ रहा है उस तरह से मैं सोच रहा हूँ कि टेक्स्ट भी बाहर है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर इसको इतना कर दूंगा, ठीक है। अब देखो, अब मैं फिर से बैक करता हूँ और प्ले करके देखता हूँ, इस तरह से हो गया ना। आप अपने हिसाब से देखो, बस हो गया, इस तरह का इफेक्ट हो गया, बस सही है। इस तरह का अगर आप इफेक्ट डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। अब बाकी ये सारा इफेक्ट लगाने के बाद आपको, जैसे आप बोल रहे हो कुछ, उसके हिसाब से आपको कैसे एडिट करना है टेक्स्ट को, लेकिन इसके लिए मतलब सिंपल सा फंडा क्या है कि इसको एक बार आप एडिट कर लो, उसके बाद कट लगाओ, कट लगाते जाओ जहाँ जहाँ आपने बोला है वो जो आपका स्पीच है उसके वेव को देख के, और सभी पे बारी बारी से जाके सभी टेक्स्ट के ऊपर यहाँ पे जाके टाइटल में अपना चेंज करो। जैसे मैं बोलना चाह रहा हूँ एच हेलो दोस्तों, फिर सेकंड को सेलेक्ट करूँगा, सेकंड को सेलेक्ट करके फिर यहाँ पे लिखूँगा कैसे हैं आप लोग, ठीक है। देखो अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ, यहाँ आया, प्ले किया, हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। तो इस तरह से। और अगर आप चाह रहे हो कि हर टेक्स्ट अलग-अलग तरीके से एक तरह से आए, मतलब कुछ कुछ इफेक्ट लेके आए, तो उसको आप यहाँ पे इफेक्ट सेक्शन में जाके आपको जो भी इफेक्ट डालना हो आप यहाँ पे डाल सकते हो और इस तरह से कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे है, फिर ये इस तरह से आ गया, कैसे आप लोग, मतलब इस तरह से आप एडिट कर सकते हो। इस, इन सारे इफेक्ट्स पे आपको वीडियो चाहिए तो वो भी आप नीचे कमेंट करके बता देना, अ, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। बेसिक था इस पे कि आप एक शेकिंग टेक्स्ट कैसे ऐड कर सकते हो और, अ, आप अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो। अगर हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और नी-, कोई और वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।